Hello and welcome to the Attitude Academy. I am Turab Haider. Today we are discussing about V B A function in Microsoft Excel. Microsoft Excel में V B A function actual में है क्या, कैसे कंसेप्ट है, कैसे प्रोग्रामिंग होती है, कैसे कोडिंग होती है, वो सारी चीज़ें जानेंगे हम। मगर आज हम सिर्फ डिस्कस करेंगे V B A introduction यानी Macro इंट्रोडक्शन के बारे में। V B A actual में होता क्या है, विजुअल बेसिक फॉर एप्लीकेशन इसको बोलते हैं। अब हम इसके लिए एक पीपीटी प्रिपेयर किए हैं, उसको हम एक बार चेक करेंगे। यहाँ पे हमारी ये पीपीटी प्रिपेयर है, तो इसके हिसाब से चलेंगे। सबसे पहले हमें बात करनी है what is macro. Macro क्या है? Macro is a piece of code. Macro जो है वो एक कोड्स का पीस है या टुकड़ा है, आप ऐसे बोल सकते हैं, या set of instructions which are written in V B A, या एक सेट है जो इंस्ट्रक्शन हमने V B A में रिटर्न में या लिखे हैं या बनाए हैं। ठीक है, V B A क्या होता है? V B A एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, या अगर हम Excel के अंदर बोले तो V B A is just editor, या V B A एक टूल है जिसकी मदद से हम Excel में कोडिंग कर रहे हैं। ठीक है, उसके बाद कुछ कंसेप्ट समझ लेते हैं V B, V B A और V B S में डिफरेंस क्या है। V B क्या है? V B is stand alone program that run independently. मतलब कहने का मतलब है V B एक ऐसी लैंग्वेज है, विजुअल बेसिक लैंग्वेज है, जिसको हमें लिखने के लिए किसी प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट नहीं पड़ती है। वो अपने आप में सेल्फ में एक प्रोग्राम है जिसके अंदर हम कोडिंग कर सकते हैं, इंडिपेंडेंटली वर्क करता है। मतलब जैसे अगर हम V B A की बात करें तो V B A को करने के लिए हमें Excel, Microsoft Word या पावर पॉइंट की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। उसकी तुलना में V B A के लिए हमें इन प्रोग्राम्स की जरूरत नहीं है या इन एप्लीकेशंस की जरूरत नहीं है, वो इंडिपेंडेंटली एक प्रोग्राम है। And V B A is a part of Excel, या मैं बोलूँ तो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। ठीक है, can not work alone, ये इनके अलावा वर्क नहीं कर पाएगा अलग से सेपरेटली। और V B S just only internet concept, V B S is variant for Visual Basic language use for internet applications. Like आप गूगल Sheets का नाम सुना होगा, तो गूगल Sheets में V B A नहीं V B S में कोडिंग होती है। ठीक है, Why macro is required? Required क्यों है Macro की हमें, या जरूरत क्यों है Macro की, ये भी हमें समझना पड़ेगा। रिपीटेड टास्क हमारे पास बहुत सारे होते हैं, डे बाय डे ट्रांजैक्शंस होती हैं या डे बाय डे रिपोर्टिंग होती है, उसके लिए सेम रिपीटिंग वर्क चलता है। ठीक है, और हम फास्ट करना चाहते हैं वर्क को बिल्कुल, तो उस रिकॉर्ड में हमें Macro की रिक्वायरमेंट पड़ती है। जस्ट हम चाहते हैं कि एक सिंगल क्लिक पे हमारी सारी रिपोर्ट जनरेट हो जाए, तो हम रिपीटेड टास्क के लिए Macro को रन कराते हैं। डेवलप न्यू फॉर्मूला, अब कुछ ऐसे फॉर्मूले हैं जो हम एक्सेल में लगा ही नहीं सकते, हम फिर भी चाहते हैं कि हम यार ऐसा कोई फॉर्मूला बना लें जिसको मैं बस फॉर्मूला पंच करूं और मेरा वर्क आ जाए, तो उस तरह के सारे फॉर्मूले हम आ, बना सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। कॉम्प्लेक्स टास्क, कॉम्प्लेक्स टास्क मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज पे वर्क करता है Macro. ठीक है, सारा काम मेन जो पर्पस है Macro रिकॉर्ड करने का या Macro बनाने का या कोडिंग करने का, वो जस्ट सिंपल करना वर्क को और जस्ट फिंगर टिप। ठीक है, जैसे हम बोलते हैं ना चुटकी बजाते ही काम हो जाए, उस तरह की नीड हमें हो तो हम V B A का यूज या Macro का यूज करते हैं। मतलब जो भी आपके दिमाग में आ रहा हो कि भाई ये वर्क जो है वो एक्सेल में नहीं होगा, मगर V B A और Macro के थ्रू हम वो कर सकते हैं। अब Macro जाना किस किस नाम से जाना, सिनोनिम्स क्या होते हैं, सब रूटीन भी बोलते हैं इसको, प्रोसीजर भी बोलते हैं, प्रोग्राम भी बोलते हैं, तो आप जो भी बोलना चाहें इसको बोल सकते हैं। अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं Macro की। Macro is object oriented program. Macro जो है वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम है, मतलब अब ऑब्जेक्ट एक वर्ड हमें पता लगा। In Excel anything and everything is object. Excel के अंदर कोई भी चीज हमारी क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। जैसे हम Workbook की बात करते हैं, वर्कशीट की बात करते हैं, सेल की बात करते हैं, Charts की बात करते हैं, ये सब क्या है, हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं जिनके हेल्प से हम Macro रिकॉर्ड कर रहे हैं। ठीक है, तो सिंपली फंडा क्या है, हायरार्की अगर हम बोले, hierarchy of V B A in V B A, ठीक है, वो क्या होगी, हमें कोई भी कोड लिखते टाइम ये ध्यान रखना पड़ेगा, पहले हमें एप्लीकेशन में जाना है, then workbook में जाना है, फिर वर्कशीट, then rate, chart या कंट्रोलर या शेप पे जाना है। कहने का मतलब ये है कि अगर मुझे किसी घर के अंदर जाना है और कमरे के अंदर जाना है तो पहले मुझे घर में घुसना पड़ेगा, then किसी कमरे में, फिर पर्टिकुलर किसी शेप में। तो यहाँ पे ये हायरार्की है V B A की, तो इसको आपको समझना पड़ेगा कि सबसे पहले आपको application, then workbook, then worksheet and then आपको जिस भी डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज में शेयर करना है तो वो आप कर सकते हैं। उसके बाद अब डेवलपर टैब, एक मेन्यू बार में एक डेवलपर टैब आता है। अगर हम सेवन की बात करें तो सेवन में कैसे डेवलपर टैब को आपको लेके आना है वो यहाँ पे मैंने दिखा रखा है। ठीक है, सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑफिस बटन पे क्लिक करना है, उसके बाद नीचे ऑप्शन आएगा एक्सेल ऑप्शन का, इस पे आप क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे पॉपुलर में show developer tab in ribbon, इस पे आपको क्लिक करना है, then okay press करना है। तो आपको डेवलपर टैब में जो डेवलपर टैब है हमारा वो यहाँ पे इस तरह से ऑप्शन सारे उसके नजर आ जाएंगे। ठीक है, वैसे ये एक्सेल में नजर नहीं आता आपको अगर डेवलपर टैब ओपन नहीं है तो। उसके बाद अगर हम बात करें Excel two thousand ten में, तो यहाँ पे ऑफिस बटन नहीं होता है, फाइल का ऑप्शन होता है। फाइल के ऑप्शन में आपको जाना है ऑप्शंस पे। ऑप्शंस पे आप जाएंगे तो ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज रिबन आएगा। कस्टमाइज रिबन में आपको यहाँ पे सामने शो होगा डेवलपर टूल हमारा, इस पे आप क्लिक करेंगे एंड then okay कर देंगे तो यहाँ पे हमारा नजर आ जाएगा। एंड इसी तरह से सेम होगा आपका टू थाउजेंड थर्टीन में भी। आपको जाना है इन्फो में, इन्फो में आपको जाना है ऑप्शंस, ऑप्शंस पे आप क्लिक करेंगे तो वहां पे सेम कस्टमाइज रिबन का ऑप्शन आएगा। कस्टमाइज रिबन पे आपको यहाँ पे डेवलपर टूल पे क्लिक करना है तो आपका डेवलपर टूल आपको दिखाई देगा। तो ये था basic concept of V B A, कैसे V B A क्या होता है, Macro क्या होता है, रिकॉर्डिंग कैसे करेंगे या कहाँ से डेवलपर टैब ओपन होगा। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारी सारी वीडियो। आने वाली सीरीज में हम पूरा V B A को डिस्क्राइब करेंगे आपके सामने। Have a good day, thank you so much, bye bye.